Hello friends, welcome back to pretty corner. और आज हम सकट चौथ पे कही जाने वाली दोनों कथाएं कहेंगे, जिसमें कि एक हमारी होती है माँ बेटे की और एक होती है विनायक महाराज की। और ये दोनों कथा ज़रूर कहनी चाहिए। और अब मैं आपको बता देती हूँ सकट चौथ वाले दिन जो है आपको कैसे व्रत करना है। शुरू में ही तो आपको सबसे पहले सिर धो के नहाना है। सकट चौथ हो, करवा चौथ हो या जो भी बड़े व्रत पड़ते हैं उसमें हमें हमेशा सिर धो के नहाना चाहिए। उसके बाद आपको जो पीलिया वगैरह होता है, अगर आप लोगों के यहाँ पे पीलिया चलता है तो पीलिया ओढ़कर ही कहानी सुननी चाहिए। आपको मेहंदी लगानी है, मेहंदी ज़रूर लगाया कीजिए जब भी कोई बड़े व्रत वगैरह पड़ते हैं। सौभाग्य इससे अच्छा होता है हमारा, हमारा जो है सुहाग अटल बनता है इससे। तो आप और एक लोटा ले लीजिए, साथ ही में आप गणेश जी की प्रतिमा रख लीजिए, सिंदूर ले लीजिए। और उसके बाद आपको तिल लेने हैं, कच्चे तिल। तिल ज़रूर चाहिए होते हैं हमें सकट चौथ की कहानी सुनते टाइम पे। भुने हुए तिल नहीं लेते कहानी सुनते टाइम, कच्चे तिल लेते हैं। और फिर आप कहीं भी नीचे आसन बिठा दीजिए, उस पर पहले किसी थाली में गणेश जी को रख लीजिए और फिर उसके बाद आसन पे बैठ जाइए और उसके बाद कथा शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी कथा। एक गांव था, उसमें एक बूढ़ी माई रहती थी और उसके साथ उसका बेटा रहता था। दोनों बहुत गरीब थे, जैसे तैसे गुजारा किया करते थे। पर जो बुढ़िया माई की दौरानी जिठानी सी थी उससे बहुत चिढ़ती थी और उसके बेटे को हमेशा भड़काया करती थी कि तेरी माँ तो पीछे से गटके कर करके खाती है, पकवान बना के खाती है, तुझे भेज देती है। लड़का ऐसे ही एक दिन जाने लगा तो चाची ताई ने फिर उसे जाके सिखा दिया कि देख तेरी माँ तो गटके कर कर करके खा रही है। और उस दिन इत्तेफाक से सकट चौथ माता का व्रत भी था। अब बुढ़िया माई ने सोचा था कि क्या करूँ, चलो कुछ तो थोड़ा भोग वोग के लिए बना लूँ, थोड़ा तिलकुट वगैरह बना लूँ। उसने जैसे बना के रखा, वो बना ही रही थी, इतने में लड़का आ गया। वो देखे तो सच में ही इतना कुछ बना रखा है। वो बोला मेरी चाची ताई तो बिल्कुल सही कहती थी कि तू तो गटके कर करके खाती है। वो बोली ना बेटा ऐसी बात नहीं है, आज चौथ माता का व्रत है। पर लड़का किसकी सुने, लड़का खूब गुस्सा हुआ अपनी माँ को और बोला मैं तो घर छोड़ के जा रहा हूँ। बुढ़िया माई ने बहुत रोकने की कोशिश करी पर लड़का नहीं रुका। माँ रोते रोते बेटे से बोली चल कोई बात नहीं, अब तू जा ही रहा है तो ये मैंने आज कथा करी थी चौथ माता की और ये तिल हैं ये ले जा, कहीं भी तेरे को विपदा पड़ेगी तो ये तेरी रक्षा करेंगे। पहले तो बेटा बहुत गुस्सा हुआ पर बाद में बोला ला देखता हूँ मैं भी तेरा कितना सत है कि तू यूं ही झूठे झूठे व्रत करती थी कि सच में ही सत के व्रत करती थी। बेटा उन तिल को लेके और चला जाता है। जंगल में से जा रहा होता है। सबसे पहले तो बहुत तेज़ नदी आती है बहती हुई। बेटा डर जाता है कि अब मैं कैसे पार करूं। फिर उसे माँ के दिए हुए तिल याद आते हैं। वो कहता है ला देखो मेरी माँ झूठ कर रही थी, गटगट करके खा रही थी कि सच में ही सत के व्रत करती थी। वो थोड़े से तिल लेता है और बुरक देता है तो देखता है तो नदी शांत हो जाती है और रास्ता दे देती है, वो निकल जाता है। आगे चलता है रास्ते में तो उसे बहुत बड़ा नाग दिखाई देता है। नाग दिखाई देता है तो फिर वो नाग के आगे भी वही तिल डाल देता है तो नाग की तुरंत ही वहाँ से रस्सी बन जाती है। बेटा फिर आगे चलता है, आगे जाता है तो आगे जाके देखता है तो शेर दिखाई देता है। फिर वो उसके आगे तिल डाल देता है तो शेर की वहीं से गौ माता बन जाती है। लड़का जैसे तैसे करके जंगल पार कर लेता है। जंगल पार करते ही एक और गांव आता है, उसमें एक बुढ़िया माई कुटिया में खड़ी होती है, रो रही होती है, खाना बना रही होती है, रो रही होती है। तो कहता है कि क्या हुआ बुढ़िया माई, तू क्यों रो रही है?
तो वो बुढ़िया माई कहती है कि बेटा हमारे गांव में आवा पकता है और जब आवा पकता है तो हर साल जो राजा है वो हर एक घर से एक आदमी की बलि लेता है और मेरे घर में तो सिर्फ मैं और मेरा बेटा है और इस बार बारी मेरे बेटे की है, अब मैं क्या ही तो बना लूँ और क्या ही तो खा लूँ। तो वो कहता है कोई बात नहीं बुढ़िया माई, मैं बहुत भूखा हूँ, तू पेट भर के मुझे खाना खिला दे और तेरे बेटे की जगह मैं चला जाऊँगा। बुढ़िया माई कहती है भाई तू कैसे चला जाएगा? कि ना कोई चिंता मत कर बुढ़िया माई, मैं चला जाऊँगा। कि ठीक है बेटा। वो उसको पेट भर के खाना खिला देती है। आता है राजा का हलकारा कि भाई भेजो। अब बुढ़िया माई उसे कैसे जगाए, वो सो रहा होता है। बुढ़िया माई कहीं चिमटा बजाती है, कहीं बर्तनों का खुड़का करती है कि अपने आप ही उठ जाए। वो उठ जाता है तो कहता है क्या हुआ बुढ़िया माई? कि बेटा ये तो सिपाही लेने आ गए। कि कोई बात नहीं बुढ़िया माई, जैसा मैंने तेरे से कहा था मैं तो जाऊँगा। वो चला जाता है। सिपाही वहाँ जब बर्तन वर्तन सजाते हैं आवे में, उसको भी बिठा देते हैं और ऊपर से ढक वक के आँच लगा देते हैं। वो बैठते टाइम क्या करता है, अपनी माँ के दिए हुए तिल लेता है और उन्हें अपने चारों तरफ पूर लेता है और उसके बाद उसमें बैठ जाता है। वहीं पास में कुछ बच्चे खेल रहे होते हैं और खेलते खेलते उनकी बॉल उछट के उस आवे में जाके गिरती है। जैसे ही वो बच्चे उस बॉल को लेने जाते हैं तो वो देखते हैं कि आवा तो पक चुका है, सारे बर्तन पक चुके हैं। ऐसे धीरे धीरे गांव में पूरी बात फैल जाती है, राजा के कानों तक जाती है कि बाकी दिन तो हर साल तो जो है आवा सात दिन में पका करता था, इस बार आवा सात घंटे में कैसे पक गया। राजा भी देखने जाता है। राजा अपने सिपाहियों से बोलता है कि खोलो इसको। जैसे ही खोलते हैं तो उसमें से आवाज़ आती है धीरे धीरे, सहज सहज। राजा भी डर जाता है कि भूत है कि क्या है। जैसे ही वो बाहर आता है तो राजा कहता है तू ऐसा कौन सा अवतार उतरा है जो तू तुझे आज तक कुछ नहीं हुआ। तो फिर वो बोलता है कि ये मेरी कोई वो नहीं, ऐसे ऐसे मैंने तो अपने तिल थे और यूं यूं पूर दिए थे। तो राजा कहता है भाई कुछ तो बात है। तो वो कहता है मैं तो अपनी बेटी की शादी तेरे साथ ही करूँगा। तो वो राजा अपनी बेटी उसको ब्याह देता है। वो दोनों पति पत्नी बड़े आराम से अपने राजा के यहाँ पे रहने लग जाते हैं। एक दिन शाम को ऐसे ही बुढ़िया माई का लड़का और उसकी पत्नी छत पे बैठे होते हैं। तो लड़का कहता है कि आज तो ऐसी हवा चल रही है जैसे कि मेरे गांव की हवा चल रही हो, मेरे देश की हवा चल रही हो। तो वो कहती है अच्छा तुम्हारा भी देश है? तो वो कहता है हाँ मेरा भी देश है, गांव है, एक बूढ़ी माँ है। तो वो कहती है अच्छा आपने कभी नहीं बताया, तो ठीक है अब हम अपने शहर चलेंगे, अपने देश चलेंगे। तो वो ये कहता है कि नहीं तुम वहाँ कैसे रहोगी? कि नहीं मैं रहूँगी, वैसे भी मेरी सारी सहेलियाँ मुझे ताना मारती हैं कि तू तो अपने ही बाप के घर पड़ी है। तो वो कहता है ठीक है। वो जाके राजा को सारी बात बता देती है। राजा उसे खूब सारा दान धन दौलत देता है और विदा कर देता है। वो लड़का अपनी पत्नी को लेके गांव पहुंचता है। जब सारे गांव वाले उसको देखते हैं, उसके साथ इतनी सुंदर बहू देखते हैं, बहुत सारा धन देखते हैं, तो जाके बुढ़िया माई को बताते हैं कि बुढ़िया माई बुढ़िया माई तेरा बेटा आ गया। बुढ़िया माई अपने बेटे के गम में रो रो के अंधी हो चुकी थी और सब लोग उसको वैसे भी पहले से ही ताना मारते थे। तो वो रोने लगती है और बोलती है ये देखो ये सब लोग मुझ पे हंस रहे हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद ही उसका लड़का और बहू भी आ जाते हैं। अब सब उसकी हंसी उड़ाने लगते हैं कि देखो बुढ़िया माई, ना बुढ़िया माई को दिखे ना लड़का पहचाने अपनी माँ को।
फिर कैसे उसका पहचान हो कि ये किसका बेटा है? तो राजा कहता है कि अगर ये सत की है बुढ़िया माई और सच में ही ये इसका बेटा है तो इसके लिए लोहे की आंगी बनवाओ, यानी कि जो ब्लाउज़ होता है वो उसके लिए लोहे का बनवाया जाता है और उसे पहनाया जाता है कि सच में ही ये सच की जो है व्रत करती थी या इसकी सच्ची माँ है, तो इसी में से दूध की धार निकल के इस लड़के की मूछ भीग जाएंगी। और वो ऐसे ही करते हैं, उसे आंगी पहनाते हैं और सच में ही उसकी धार जाती है और लड़के की मूछ भीग जाती है। तो इसी तरह से सारे गांव में शोर मच जाता है कि चौथ माता ने इनका जो है सत रखा है। तो बुढ़िया माई का और लड़के का जिस तरह से सत रखा है चौथ माता सबका उसी तरह से रखना, कहते सुनते ना हुंकारा भरते ना। अब हम विनायक महाराज की कथा कहेंगे, तो बोलो विनायक महाराज की जय हो। एक गांव था, उसमें एक देवरानी रहती थी और एक जिठानी रहती थी। जिठानी थोड़ी अच्छी थी, रईस थी, पैसे वाली थी। देवरानी गरीब थी। देवरानी जिठानी के घर में ही काम काज किया करती थी और जो जिठानी के घर में बच जाता था खाना वगैरह वही जिठानी उसको दे दिया करती थी और उसी से वो अपना गुजारा चलाया करती थी। एक दिन आया तिलकुटनी का व्रत, सकट चौथ का व्रत। देवरानी ने व्रत रखा। उस दिन वो सिर धो के नहाई, अपना घर वर करा, तो वो जिठानी के घर काम करने के लिए ना जा सकी। और जब वो काम करने ही ना गई तो ना तो उसे खाने को मिला, ना पैसे मिले, कुछ भी नहीं मिला। तो उसके बच्चे रोने लगे। इतने में उसका पति आया। बच्चों को रोता देख के उसने पूछा कि तू आज काम पे क्यों नहीं गई? तो वो बोली कि आज सकट चौथ माता का व्रत है, मैंने सिर धो के नहाया, काम वाम किया, पूजा पाठ करी, इसीलिए मैं नहीं गई। उसके पति ने अपनी बीवी को बहुत मारा, बहुत मारा और एक कोने में घेर दिया। अब वो बेचारी रोए जाए रोए जाए। आए विनायक महाराज एक ब्राह्मण का रूप धारण करके और बोले हे माई, ए माई, आवाज़ें लगाने लगे। वो वैसे ही पिटी कुटी तो बैठी थी बेचारी, रोई थी। बोली हाँ बोलो महाराज। कि बोले मुझे तो शौचालय जाना है। कि शौचालय जाना है, भाई चले जाओ कहीं, देखो घर पड़ा है कहीं भी। उसने गुस्से में इस तरह से कह दिया। तो विनायक महाराज ने भी सारे घर में अपना निपटा लिया। फिर उसके बाद विनायक महाराज बोले कि मैं हाथ कहाँ से पूछूं। अब उसे गुस्सा तो वैसे ही आ रहा था पिट कुट के। वो बोली कहाँ पूछोगे, लो ये पड़ा मेरा सिर और पूछ लो इसी से। विनायक महाराज ने भी जो करा और उसी के सिर पे पहुँच के और चलते बने। जैसे तैसे बेचारे की रात कटी। अगला दिन हुआ, सुबह हुआ, चांद ना हुआ। देखे तो सारे घर में हीरे मोती जवाहरात सब पड़े थे। उसके बालों में से भी खूब मोती हीरे जो है झड़ रहे थे। दोनों बच्चे लग गए, पति पत्नी दोनों अपने चारों अपने घर को संगवाने लगे। इतने में ही जिठानी के बच्चे आए कि चाची चलो मम्मी बुला रही है। तो वो बोली मैं कैसे चलूँ बेटा, मैं तो अपना ही घर संगवा लूँ, वही बहुत है, मेरा ही कोई संगवा दे आज तो। बच्चे जाके अपनी माँ को बताते हैं कि आज तो चाची के घर बहुत सारे पैसे, धन दौलत बहुत कुछ पड़ा है। जिठानी भागी भागी जाती है और देवरानी को बोलती है ए ये तो किसका चोर के लाई, किसका लूटा, किसका खसूटा, तू तो मेरे ही आती है, मेरा ही चोरा है तूने तो। तो बोलती है ना जीजी मैं तो तेरे आई भी नहीं, ना मैंने तेरा चोरा, ऐसे ऐसे कल मेरे को इन्होंने मारा पीटा करी, उसके बाद मैं तो भूखी प्यासी रो रही थी और इतने में विनायक महाराज जी आए थे एक साधु का वेश बना के और उन्हीं की ये सारी लीला है। जिठानी अपने घर आ जाती है, अपने घर आके अपने घर को खूब लीपती है, पोंछती है, साफ़ सफाई करती है और अपने पति से कहती है ले मुझे पीट अब, मुझे मार। वो यूँ कहता है ना भगवान क्यों पीटा है, यूँ कहता ना मुझे मार। कि वो तो बता बुरी हालत में पिटी थी, उनके तो टोटा है, तेरे तो सब कुछ है राम जी की दया से, तू भी क्यों पिटे कि ना मैं कह रही हूँ मुझे मार। साहूकार को भी गुस्सा आ जाता है, वो कहता है आज तो इसे अच्छे से ही तोड़ दूँ, आगे पीछे की सारी कसर काट लूँ। वो उसे खूब मारता है और मार के साइड में घेर देता है। आते हैं विनायक महाराज, तो विनायक महाराज कहते हैं ए माई ए माई, जल्दी से खड़ी हो जाती है। हाँ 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 विनायक महाराज आओ, मैं तो तुम्हारी बाट देख रही थी, आ जाओ। कि भाई कहाँ पे शौचालय जाऊँ? हाँ देखो मैंने यहाँ भी साफ़ किया है, देखो मैंने यहाँ भी झाड़ू पोछा करवा रखा है, देखो यहाँ भी करो, सारा रास्ता दिखा देती है। विनायक महाराज जी भी निपट लेते हैं। फिर थोड़ी देर विनायक महाराज जी आते हैं, बोलते हैं मैं हाथ कहाँ से पोछूँ? यूँ कहती है लो ना मेरा सिर है, इससे पूछो, देखो मैंने तो अच्छे से शैम्पू वैम्पू कर रखा है, कंडीशनर लगा रखा है। विनायक महाराज उसके सिर पे पोछ पाछ के चले जाते हैं। अगला दिन होता है, सुबह उठ के देखो तो सारे घर में स्मेल ही स्मेल, बदबू, कीड़े मकोड़े, हर जगह सारा का सारा गंदा हुआ पड़ा था। तो वो जितना समेटे उतना ही बढ़ता जाए, जितना समेटे उतना ही बढ़ता जाए। रोती रोती गई जिठानी देवरानी के घर, वो बोली देखिए ये क्या हुआ, मैं अब क्या करूं? तो जिठानी कहती है कि ये तो विनायक महाराज की ही महिमा है, वही समेट सकते हैं। विनायक महाराज से नाक रगड़ के माफ़ी मांगती है, उन्हें याद करती है। विनायक महाराज प्रकट होते हैं कि विनायक महाराज ये देखो आपने क्या करा और अब इसे मैं क्या करूं? यूँ बोलते हैं कि ये तो बेचारी जो है बुरी हालत में थी, इसका तो मैं उद्धार करने आया था, लेकिन तूने हिरस में इसके जैसे पिटी कुटी जान पूछिए तो ये मेरी महिमा, मैंने तुझे सबक सिखाने के लिए ऐसा किया था। तो बोलती है हे विनायक महाराज कृपा करो मुझ पर और अपनी इस महिमा को समेटो, मैं माफ़ी मांगती हूँ, नाक रगड़ती हूँ, मैं आगे से कभी नहीं करूँगी ऐसा। विनायक महाराज उसकी क्षमा को स्वीकार कर लेते हैं और अपनी महिमा को समेट लेते हैं। तो हे विनायक महाराज, जैसा देवरानी पे टूटा ऐसे सब पे टूटियो, जैसा जिठानी पे टूटा ऐसा किसी पे ना टूटियो, कहते ना सुनते ना हुंकारा भरते ना। इसी तरह से हमारी कहानी संपूर्ण हुई। इसके बाद जो हमने तिल लिए हैं कहानी सुनते टाइम, आप थोड़े से तिल तो अभी जब आप सूर्य को अर्घ देंगे तो ही थोड़े से तो आप उसी टाइम पे सूर्य के अर्घ में डालिए और थोड़े से आप उसी में बचा के अपनी चुन्नी में बांध लीजिए पल्ले में, और उसके बाद आप रात को जब व्रत खोलने से पहले चंद्रमा को अर्घ देंगे तब आपको डालने हैं। साथ ही साथ आपको अपनी सासू माँ या जिससे भी आपने कहानी सुनी है उसको उसी टाइम पे पैर छू के कुछ दक्षिणा दे देनी है, नहीं तो आप शाम के टाइम पे भी जब खाना या बायना निकालेंगे तब भी आप दक्षिणा दे सकते हैं। और अगर आप सकट चौथ का उजमन करना चाहते हैं तो मैंने उसके लिए भी वीडियो बना दी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप भी यही वाली कथा सुनते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, और अगर कोई और सुनते हैं तो वो भी ज़रूर बताइएगा।